अगर आपको अपने नोलेज को समझना है परकना है तो आप मेरे टेस्ट को पार करिए अगर आप 20 में से 20 कुश्चन का आंसर दे पाते हैं तो समझे आपकी तयारी बहुत अच्छी चल रही है मेरे आंसर बताने से पहले आप अपना आंसर बताएं पैन को पी साथ लेकर बैठें जिससे कि आपको पता लगेगा कि आपकी तयारी कैसी चल रही है चल बिना देर के शुरू करते हैं जो अमित्र नए हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल आइकन को प्रेस कर ले जिससे कि मेरे जितने भी वीडियो आते हैं और डायरेक्ट आपको उसका नोटिफिकिशन मिलता रहेगा चल शुरू करते हैं आज का पहला क्व भूधातू लुगलकार पर्थम पुरुष एक वचन में क्या बनेगा ओप्शन है अभूत अभूम बभूव जगाम मुझे उम्मिद आपने आंसर टिक कर ले आओगा तो इसका सही उत्तर है अभूत पहला अभूत जो है वो इसका आंसर है अगला प्रसंद देखिए इसका सही उत्तर है पहला वाला दिप्व जखिऌशन रूप्धर प्रथम पुरुष द्विवचण मुझे उम्मीद आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्र है दूसरा तत्पुरुष पित्री तुल्ले पिताके तुल्ले शष्ठी तत्पुरुष हो गया इसमें ये वाला अगला क्वेस्टन देखे गुणीन किस विभक्ती का रूप है गुणीन इस दा राइट आंसर अगला प्रसंद देखेंगे स्वपनवास दत्तम का स्वपन अंक है स्वपनवास दत्तम में जितने भी अंक है उन सबका नाम है तो कौन सा अंक है जिसको हम स्वपन अंक कहते हैं पंचम द्वितिय चतूर्थ या शष्ठ मुझे उम्मिद आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्तर है पहला वाला पंचम पंचम जो अंक है उसको हम स्वपन अंक के नाम से जानते हैं अगला प्रसंद देखेंगे प्रतिमा नाटक में अंक है प्रतिमा नाटक में अंक है चार, पांच, छे, साथ प्रतिका नाटक मुझे अमीद आपने answer टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्त bullish है चोथा, साथ प्रतिमा नाटक में साथ अंक है जो की एक भहुभूती की रचना है भहुभूती और सोरी भास भास की रचना है भास के मुझो अमीद हापने आंसर कर लिया कोगा तूसका सही उत्र है दूसरा अर्था तीन कभिये पेल चंपु अगला प्रशन देखेंगे बानस्तु पंचानन है किस ने कहा है? अप्षन है राजश्यकर ने, कालिदास ने, श्री चंदरदेव ने या हर्ष ने? बानस्तु पंचानन है मुझे उम्मिदा आपने आंसर टिक कर लिया आओगा तो इसका सहिटर है तीसरा श्री चंदरदेव स्री चंद्र नेन ने बान को पंचानन का रूप दिया है चंद्र दियुव अगला प्रसंद के भौभूति किस राजा के आश्रित थे बहु भूति किस राजा के आश्रित थे ऐसोगं अवंति वर्मा कनिश्क या कोई नहीं मुझे उम्मीदा आपने answer टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्र है पहला यशो वर्मा बहुभूती जो है यशो वर्मा के आश्रित थे बहुभूती ने के जैसे उत्तर्राम चरित बहुती अच्छी रचना है इनकी महावीर चरितम भी नहीं की रचना है बहुभूती की इन इसका सही है नाट्य शास्त्र की बात कर रहे हम यहां पर जिसमें आठ रसों की बात की गई है अगला प्रसन देखेंगे अलंकार संप्रदाई के परवर्तक है और दंडी वामन भामय या भरत मुझे उम्मीदा आपने answer टिक कर लिया होगा तो अलंकार संप्रदाई के जो है वो है भामय तीसरा इसका तीसरा आंसर है साहित्य में छह संप्रदाई है जिसमें से एक अलंकार संप्रदाई भी है जिसके प्रवर्तक भामय माने जाते हैं अगला प्रसन देखेंगे प्रबोध चंद्रोदय किसकी रचना है और दंडी कृष्ण मिष्र मुरारी या श् प्रते है देए शब्ड में प्रते है शच्रियत तब्ध अल्यप मुझा उम्मीदर आपने आंसर टिक लिया ओगा तो इसका सही उत्र है दूसरा यत देये में यत परते होके दाध हातु में यत परते हुआ तो देये बना अगला प्रशन देखिए सभी रूपकों का सामान्य लक्षन किसके समान है नाटक के प्रकरण के व्यायों के या अंक के मुझे उम्मीद आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्र है नाटक के अर्थात रूपक के जो दस भेद होते हैं नो के नो जो लक्षन है वो नाटक के अंदर नहींत होते हैं कि सामान्य लक्षन उनमें मिल जाता है तो जो नाटक है is the right answer नेक्स्ट क्वेस्टन देखेंगे, उपरूपकों के भेद हैं, उपरूपकों के भेद हैं, ओप्शन है चोदा, अठारा आठी है दस, मुझे उम्मीद आपने आंसर टिक कर लिया होगा, तो इसका सही उत्र है, दूसरा अठारा, अरथात उपरूपक के जो हैं, अठारा भे मैत्रे विदुशक मुझे उम्मिद आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्र है दूसरा चारुदत्तम में मैत्रे जो है वह चारुदत्तम में विदुशक का काम करते हैं अगला प्रसंद देखेंगे तरक भाषा में कर्मों की संख्या है तीन चार पांच या छे तरक भाषा में कर्मों की संख्या है तीन चार पांच है मुझे उम्मिद आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्र है तीसरा अर्था तरक भाषा में पांच कर्म कहे गए ह कर्म कितने प्रकार के हैं तरकमाशा में? पांच प्रकार के तो तीसरा राइट आंसर है अगला प्रसन देखेंगे रूपवद भारिय है समास है रूपवद भारिय में कौन सा समास है? बहुवरी ही द्विगु, द्वंद्व, तत्पुरुष मुझे उम्मिद आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्र है बहुवरी ही पहला रूपवती भारिया यस्य सह रूपवद भारिय है बनता है अगला प्रशन देखेंगे सांखे की प्रकृति है प्रधान या प्रधान मुझे उम्मिद आपने आंसर टिक कर लिया होगा इसका आंसर है पहला वाला संखे दर्शन की जो प्रकृति है वो है प्रशन देखेंगे राघव विलास रचना है ओप्षन राजशेकर की विश्वनात की कालिदास की या भास की मुझे उम्मिद आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्र है विश्वनात दूसरा राघव विलास जो है वो विश्वनात की रचना है तो आज के लिए इतना ही मित्रों अगर आपको वीडियो पसंद आता तो इसे लाइक करना ने भूले और आपको किसी भी संस्कित की किसी भी टॉपिक पर अगर वीडियो चाहिए तो आपको बढ़ाएगा